हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। और आज का टॉपिक है Class-11th physics में प्रत्यास्थता किसे कहते हैं, प्रत्यास्थ वस्तुएं और प्लास्टिक वस्तुओं में अंतर। दो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जिसे आप लोगों को तैयार करना है। तो शुरू करते हैं बेसिक से बच्चों। और एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि अभी तक जितने भी वीडियो हैं वो प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, आप देख सकते हैं। जैसे आप लोग स्प्रिंग देखे होंगे, स्प्रिंग को यदि दबा दिया जाए और फिर से छोड़ दिया जाए तो स्प्रिंग अपने मूल स्थिति पे आ जाता है, या स्प्रिंग को खींच दिया जाए और फिर से उसे छोड़ दिया जाए तो अपने मूल स्थिति में आ जाता है। साइकिल में या टू व्हीलर में आप किसी में देखो, जंपिंग में गाड़ी नीचे की ओर दबती हो, स्प्रिंग का कमाल है। फोर्स लगता है, स्प्रिंग नीचे जाता है, लेकिन फोर्स हटने के बाद फिर से स्प्रिंग मूल स्थिति में आ जाता है। साइकिल का जो सीट होता है बच्चों, उसके नीचे आप देखोगे दो स्प्रिंग लगी रहती हैं, ताकि किसी भी जंपिंग में जो स्प्रिंग है, जंपिंग लगेगा तो स्प्रिंग दबेगा, स्प्रिंग फैल जाएगा, जिससे सीट नीचे चली जाएगी। लेकिन मूल स्थिति आने पर स्प्रिंग अपने पुनः अपने अवस्था में आ जाता है। तो स्प्रिंग में क्या होता है कि हम यदि बल लगा देते हैं तो उसकी स्थिति में परिवर्तन होता है, परिवर्तन नजर आता है, दिखाई देता है। लेकिन यदि उसका बल हटा लें, बाह्य बल हम हटा लें, तो वो अपने मूल स्थिति में आ जाता है। अर्थात बच्चों कहीं ना कहीं एक गुण होगा जिस गुण के कारण वो इस स्थिति में आ जाता है। पेन का स्प्रिंग ले लेना आप, खींच के देख लेना, रबर ले लेना, रबर, ठीक है, आप लोग रबर देखे होंगे जो एक रुपए में चार छह रबर आ जाते हैं, उनकी मैं बात कर रहा हूँ। जो बाल में लोग लगाते हैं, लड़कियां लोग सब जानते हैं कि वो यदि आप उसको फैलाओगे तो फैल जाएगा, फिर बच्चों छोड़ दो तो अपने मूल स्थिति में आ जाता है। समझ में आई बात? तो प्रत्यास्था पदार्थ की एक गुण है, प्रत्यास्था जिस पदार्थ की एक गुण है जिसके कारण वह किसी भी अपने आकार या आयतन में परिवर्तन करने का विरोध करता है। जैसे हमने आपको समझाया कि स्प्रिंग को हमने फैलाया और स्प्रिंग को फैला रहे हैं हम, लेकिन वो क्या करेगा, जैसे आप बल हटा दोगे तो स्प्रिंग अपने मूल स्थिति में आ जाएगा, मतलब वो बाहर जाने का विरोध करता है। स्प्रिंग फैल रहा है तो फैलने का विरोध कर रहा होता है बच्चों, ये चीज होता है। हम किसी वस्तु पर बल लगा रहे हैं, हम किसी वस्तु पर बल लगा रहे हैं तो उसकी स्थिति में परिवर्तन हो रहा है, लेकिन जैसे छोड़ रहे हैं तो अपने मूल स्थिति में आ रहा है, तो कहीं ना कहीं उस पर एक बल लग रहा है, कहीं ना कहीं उसमें एक बल लग रहा है, जिस बल के कारण वो परिवर्तन का विरोध कर रहा है, तो वही एक प्रत्यास्था कहला जाता है। यानी जैसे हम किसी पदार्थ पर बल लगाते हैं तो उसकी आयतन और आकार में विकृति का विरोध करने वाला गुण जो है वो प्रत्यास्था कहलाता है। कोई दिक्कत तो नहीं है? देखो जरा परिभाषा यहाँ पर पूरा लिखा है। प्रत्यास्था पदार्थ का वह गुण है जिसके कारण कोई वस्तु विरूपक बल द्वारा लंबाई, आयतन या आकृति में होने वाले परिवर्तन का विरोध करता है तथा इस बल को हटा लेने पर वह अपनी पूर्वावस्था में आ जाता है। यदि आप एक काम करो कि कभी भी आप स्प्रिंग को खींचना और छोड़कर देखना कि पूर्व स्थिति में आता है कि नहीं, बिल्कुल आता है, क्योंकि उसके अंदर भी एक बल कार्य कर रहा है जो एक प्रत्यास्था का रूप है, जिस बल के कारण वो अपने स्थिति में परिवर्तन का विरोध करता है बच्चों।
विरूपक बल के आधार पर इसको हम तीन भागों में बांटे हैं, प्रत्यास्थ वस्तुएं, सुघट्ट वस्तुएं, भंगुर वस्तुएं। फिलहाल यदि क्वेश्चन की बात की जाए तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रत्यास्थ वस्तुएं और सुघट्ट वस्तुएं, सुघट्ट वस्तु मतलब प्लास्टिक वस्तुओं में अंतर, ये कई बार पूछा गया है, मात्र तीन अंतर है। पहली परिभाषा तो यही हो जाएगी बच्चों कि प्रत्यास्थ वस्तुएं क्या है। प्रत्यास्थ वस्तुएं किन पर हम जिन पर प्रत्यास्थता का गुण होगा, यानी एक ऐसी वस्तु जिन पर बल लगाने से अपने उसकी आकार आकृति में परिवर्तन हो, हो जाता है, किंतु यदि बल को हटा ले तो उसकी जो आकृति आयतन में परिवर्तन हुआ था वो बदल जाएगा, पुनः वस्तु अपने मूल स्थिति में लौट आएगा। लेकिन सुघट्ट वस्तु प्लास्टिक वस्तु का मतलब ये होता है जिसे किसी मान लीजिए आप तांबे का तार ले लो और उसकी लंबाई में परिवर्तन कर दो, खींच दो, तो वो लंबा ही रहेगा, वो फिर अपने मूल स्थिति में छोटा नहीं होने वाला। तो यदि हमने किसी वस्तु पर विरूपक बल लगाया, उसके आकार आकृति और आयतन में परिवर्तन हुआ, लेकिन जैसे बल हटा लें तो यदि वह पूर्व अवस्था में नहीं लौटता तो वो प्लास्टिक वस्तुएं या सुघट्ट वस्तुएं कहलाता है। ठीक है, थोड़ा परिभाषा देख लो, अंतर भी देखेंगे बच्चों। एक मिनट, प्रत्यास्थ वस्तुएं देखो, प्रत्यास्थ वस्तुएं उन वस्तुओं को कहते हैं जिन पर विरूपक बल लगाने पर उसकी लंबाई आयतन आकार में परिवर्तन हो जाता है, किंतु बल हटा लेने पर अपने पूर्व अवस्था में आ जाती है, वो प्रत्यास्थ वस्तुएं कहलाती हैं। लेकिन सुघट्ट वस्तुएं, सुघट्ट वस्तुएं प्लास्टिक वस्तुएं उन वस्तुओं को कहते हैं जिन पर विरूपक बल लगाने पर उसकी लंबाई आकृति आकार में परिवर्तन हो जाता है, किंतु बल को यदि हटा लें तो अपने पुनः वापस मूल स्थिति में नहीं लौट पाता, उसे हम सुघट्ट वस्तुएं प्लास्टिक वस्तुएं कहते हैं। जिन बच्चों को नोट्स बनाना हो ना तो प्लीज वो अच्छे तरीके से इनको लिख लिया करें, स्क्रीनशॉट ले लिया करें, तैयार कर लिया करें। तो फिलहाल इतना तो समझ में आ गया कि एक ऐसी वस्तु जिस पर यदि बल लगाएं और उसकी स्थिति में परिवर्तन हो जाए और बल को हटा लें तो अपने मूल स्थिति में आ जाए तो वो प्रत्यास्थ वस्तु कहलाएगा। वहीं पर यदि सुघट्ट वस्तु की बात करें तो यदि यदि विरूपक बल लगाने पर आकृति आयतन में परिवर्तन तो होता है, लेकिन यदि बल को हटा लें तो पूर्व स्थिति में नहीं लौटता, तो उसे हम बोलते हैं सुघट्ट या प्लास्टिक वस्तुएं। ठीक है, प्रत्यास्थ वस्तुएं में विरूपक बल के कारण होने वाला परिवर्तन अस्थायी होता है। दूसरा अंतर देखोगे आप लोग, थोड़ा सा अंतर ही लेके चलता हूं तभी समझ में आएगा। ये अंतर है बच्चों, पहला तो आपने समझ गया, प्रत्यास्थ वस्तुएं भी विरूपक बल के कारण होने वाला परिवर्तन अस्थायी होता है। मतलब जैसे स्प्रिंग को खींचे और छोड़ दिए तो अपने मूल स्थिति में आ गया, तो अस्थायी है, स्थायी नहीं है। लेकिन यदि किसी चालक तार को अत्यधिक खींच दो, सोने को, सोना देखे हो आप, उसको खींच दो, उसकी लंबाई बढ़ जाएगी, वो अपने मूल स्थिति में नहीं आएगा, तो इसमें स्थायी परिवर्तन हो जाता है। अपने मूल स्थिति में नहीं आएगा तो स्थायी परिवर्तन कहलाएगा भाई। यदि चालक तार को आप खींच दो तो उसकी लंबाई में वृद्धि हो गई, वो अपने मूल स्थिति में नहीं आ रहा है तो वो स्थायी परिवर्तन। लेकिन यदि वो मूल स्थिति में आ जाता है तो अस्थायी परिवर्तन। एग्जाम्पल के तौर में आप एक दो एग्जाम्पल तैयार कर लो। लोहा, तांबा, इस्पात, इनमें प्रत्यास्था का गुण पाया जाता है, इसलिए प्रत्यास्थ वस्तुएं हैं। साबुन, गीली मिट्टी, मोम, प्लास्टिसिन आदि सुघट्ट वस्तुएं हैं। सुघट्ट वस्तुओं का मतलब ये होता है बच्चों कि इन पर एक ऐसा गुण है कि हम एक बार यदि बल लगा दें तो उनकी स्थिति में परिवर्तन हो जाए और मूल स्थिति में वापस न आए। ये चीज बच्चों, तो अंतर भी तैयार हो गया होगा, तीन ही अंतर है। एक बार एक आपका हो गया परिभाषा कि वस्तुएं, प्रत्यास्थ वस्तुएं किसे बोलेंगे कि जिनमें विरूपक बल लगाने से उनकी आकृति, आकार या लंबाई में परिवर्तन हो जाए, लेकिन हटा लेने से, बल को हटा लेने से अपने मूल स्थिति में वापस आ जाए। और यदि ऐसा नहीं होता तो सुघट्ट वस्तुएं कहलाएंगी। भाई इसमें अस्थायी परिवर्तन होता है और सुघट्ट वस्तु में स्थायी परिवर्तन होता है। एक एग्जाम्पल लिख लो आप, ठीक, ये चीज है, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब एक परिभाषा आप लोग, आप लोग लिखो, सुघट्टता, सुघट्ट वस्तु में पाया जाएगा, ठीक है। कहने का मतलब सुघट्टता क्या है, जैसे प्रत्यास्थता और सुघट्टता दोनों में डिफरेंस है। प्रत्यास्थ वस्तुओं में प्रत्यास्थता का गुण पाया जाता है, सुघट्ट वस्तुओं में सुघट्टता का गुण पाया जाता है। सुघट्ट वस्तुएं किसे बोलेंगे भाई, जिनमें यदि हम बल लगा दें तो अपने मूल स्थिति में वापस ना आए, अर्थात विरूपक बल का विरोध ना करे, ठीक है। सुघट्ट वस्तुओं का वह गुण है, सुघट्टता वस्तुओं का वह गुण है जिसके कारण विरूपक बल द्वारा उसकी लंबाई, आयतन या आकृति में परिवर्तन का विरोध नहीं करता है। विरोध नहीं करता इसलिए तो आकार बढ़ जाता है, अपने मूल स्थिति में वापस नहीं आता। यदि मूल स्थिति में वापस आता तो विरोध करता, लेकिन विरोध करना ही नहीं चाहता, बोले लंबाई बढ़ाओ, बढ़ाने दो ना, कोई दिक्कत नहीं, बढ़ने दो। इसका मुद्दा है कि लंबाई बढ़ रहा तो बढ़ने दो, हमारा क्या जाता है, हम तो विरोध ही नहीं करने वाले। तो सुघटता क्या है, विरोध नहीं करता। प्रत्यास्थता क्या है, यदि विरूपक बल लगाए उसका विरोध करेगा तभी तो अपने मूल स्थिति में आएगा। लेकिन सुघटता एक ऐसा गुण है जो विरोध ही नहीं करता, जिसके कारण वो अपने मूल स्थिति पे नहीं आता बच्चों। और भंगुर वस्तु किसे बोल देंगे कि यदि किसी वस्तु पर हम बल लगाएं तो वो टूट जाए तो वो भंगुरता कहलाता है, सबको पता है। जैसे सूखा, आ, सूखी हुई मिट्टी के ढेला, कांच का टुकड़ा, ठीक है, मिट्टी का गेंद, ये भंगुर वस्तुएं हैं। थोड़ा सा बल लगा दो तो वो चूर्ण के रूप में टूट जाएगा। तो यदि हम किसी वस्तु पर विरूपक बल लगाते हैं और यदि वो चूर्ण के रूप में टूट जाए या टूट जाए, सीधा टूट जाए, तो वो भंगुर वस्तुएं कहलाती हैं। चीजें क्लियर है भाई साहब? तो आज आप लोग इतना तैयार कर लेना, प्रत्यास्था किसे कहते हैं, प्रत्यास्था के आ, मतलब प्रत्यास्थ वस्तुएं और सुघट्ट वस्तुएं में अंतर बिल्कुल तैयार कर लेना। ओके, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।